नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका आपके अपने ऑनलाइन और डिजिटल प्लेटफॉर्म Vedant Classes में। राजस्थान का इतिहास चल रहा है और उसी इतिहास की हम इस श्रृंखला को आगे बढ़ाते हुए चौहान राजवंश तक पहुंच गए। चौहान राजवंश में हमने सपादलक्ष या शाकंभरी के चौहान या सांबर के चौहानों पर चर्चा कर ली। अब जो विशेष चर्चाएं चल रही है वो अजमेर के चौहानों को लेकर चल रही है। अजमेर के चौहानों में हमने अर्णोराज जी के शासनकाल तक पढ़ लिया। आज जो विशेष क्लास रहेगी यही अर्णोराज जी के बाद के विशेष शासकों को लेकर रहेगी। ठीक है साथियों, देखना जरा कौन कौन से महत्वपूर्ण शासक हुए थे इस राजपुताने की धरती पर। अर्णोराज जी के दो पुत्र थे, ये है अर्णोराज जी, देखो जी देखो, अर्णोराज जी के दो पुत्र थे, जिनमें से एक का नाम मिलता है जगदेव, जगदेव, और एक का नाम मिलता है विग्रहराज, विग्रहराज चतुर्थ। कहीं कहीं इतिहासकारों ने यह भी बताया है कि इन्हीं अर्णोराज जी के एक अन्य पुत्र थे जिनका नाम है सोमेश्वर। क्या नाम है? सोमेश्वर या फिर सोमदेव चौहान। ठीक है, जब अर्णोराज जी का शासनकाल हम पढ़ रहे थे, अर्णोराज जी के बारे में पढ़ रहे थे, तो उनके एक पुत्र होते हैं जगदेव। जगदेव क्या कर देते हैं, अर्णोराज जी की हत्या करके सिंहासन पर बैठ जाते हैं। यही जगदेव है, देखो ये जो लिखे हुए हैं यही कौन है, अर्णोराज जी के पुत्र है। ये क्या करते हैं, अपने ही पिता की हत्या करेंगे। हत्या कर कर चौहान वंश या अजमेर के चौहानों के अगले शासक बन जाते हैं। इसका मतलब क्या है भाइयों? इसका मतलब है चौहानों का पितृहंता, जो अपने पिता की, अपने राजपाट को पाने के लिए जो पुत्र अपने पिता की हत्या कर दे वो इतिहास में किस नाम से जाना जाएगा? पितृहंता के नाम से जाना जाएगा। ये कौन थे भाई साहब? अपने ही पिता की क्या करते हैं, हत्या करते हैं। देखो ये स्ट्रक्चर अच्छे से देखा। अर्णोराज जी के एक पुत्र थे जगदेव, जगदेव एक अन्य पुत्र थे विग्रहराज चतुर्थ। विग्रहराज चतुर्थ के बाद में एक अन्य और पुत्र मिलते हैं जिनका नाम है सोमेश्वर या सोमदेव चौहान। ठीक है, हमारी चर्चा चल रही है अर्णोराज जी के इन तीनों पुत्रों पर। आज इन्हीं तीनों पुत्रों को अच्छे से पढ़ेंगे। उनमें से एक बेवकूफ पुत्र कौन होता है? जगदेव। बेवकूफ कहने का मतलब मूर्ख पुत्र था। चौहानों का शासक बनने के लिए, राजा बनने के लिए, राजपाट पाने के लिए, राज सिंहासन पाने के लिए, गद्दी पाने के लिए यह पुत्र अपने ही पिता की क्या कर देता है? हत्या कर देता है। और जो पुत्र अपने पिता की हत्या करता है वो इतिहास में पितृहंता के नाम से जाना जाएगा। तो देखना जरा, मैं बात करूंगा जगदेव को लेकर। कौन से देव? जगदेव। ये क्या करते हैं भाई साहब? जगदेव क्या करते हैं? अपने पिता तो कौन है? अर्णोराज। कौन है? जगदेव के पिता है। उनकी क्या कर देते हैं? उनकी हत्या कर कर, हत्या करके राज सिंहासन प्राप्त करते हैं। राज सिंहासन या राज सिंहासन क्या करते हैं? प्राप्त करते हैं, करते हैं। और ऐसे पुत्र को ये अपना समाज, ये अपना इतिहास जो हुए इतिहासकार, वो किस नाम से पुकारेंगे? पितृहंता के नाम से पुकारेंगे। तो देखना जरा, अगर क्वेश्चन आ जाए कि चौहानों का पितृहंता किसे कहा गया है, चौहानों का पितृहंता इंपोर्टेंट लगा के इस बात को लिखना। चौहानों का पितृहंता, चौहानों का पितृहंता, पितृहंता मतलब पिता की हत्या करने वाला पितृहंता कौन होगा? जगदेव चौहान। कौन सा चौहान? जगदेव चौहान। क्योंकि ये क्या कर रहा है, ये बावली पूंछ क्या कर रही है? जगदेव अपने ही पिता अरुणराज की क्या कर रही है? हत्या कर रहा है। ठीक है भाइयों, अच्छे से इस बात को उतारना, अच्छे से नोट तैयार करना, स्क्रीनशॉट लेना है तो ले लो जल्दी से, देखो उतार लिया। अगर क्वेश्चन आए, किस प्रकार का क्वेश्चन आ सकता है, क्वेश्चन की प्रकृति क्या रह सकती है, क्वेश्चन की प्रकृति रहेगी चौहानों का पितृहंता, चौहानों का पितृहंता किसे कहा गया है, तो किसे कहा जाएगा? जगदेव चौहान को कहा जाएगा। क्यों कहा जाएगा? क्योंकि ये अरुणराज की क्या कर रहा है? हत्या कर रहा है। किसको पाने के लिए? राज सिंहासन को पाने के लिए। यहां तक बात समझ में आई आपके? अब आगे जरा मस्तिष्क में कुछ अन्य बातें बिठानी है, और वो क्या बिठानी है देखना। आपका मस्तिष्क बिल्कुल इधर चाहिए, मानसिक रूप से इधर आपका ध्यान रहना चाहिए। देखना जरा, अगले शासक होते हैं साथियों विग्रहराज, विग्रहराज चतुर्थ, विग्रहराज चतुर्थ।
विग्रहराज चतुर्थ जिनका शासनकाल मिलता है ग्यारह सौ अट्ठावन से लेकर ग्यारह सौ तिरसठ तक। ठीक है, ग्यारह सौ अट्ठावन से लेकर ग्यारह सौ तिरसठ ये क्या करते हैं, ग्यारह सौ अट्ठावन के आसपास अपने भाई जगदेव को एक युद्ध में पराजित करके, एक युद्ध में पराजित करके चौहान वंश के अगले शासक बनते हैं। जो किस प्रकार का भाई है, पितरहंता है, अपने ही पिता की हत्या करके राज सिंहासन पर बैठा है, जिसका नाम जगदेव हमने कुछ देर पहले पढ़ाई है। विग्रहराज जी जगदेव के ही भाई थे, अरुणराज जी के दूसरे पुत्र थे। विग्रहराज जी क्या करते हैं, अपने भाई जिनका नाम क्या है जगदेव को कब ग्यारह सौ अट्ठावन में, इस बात का विशेष ध्यान रखना, ग्यारह सौ अट्ठावन में जगदेव को पराजित कर, जगदेव को पराजित कर, पराजित कर शासक बनते हैं। क्या बनेंगे? शासक बनते। चौहानों के, अजमेर के चौहानों में सर्वश्रेष्ठ और सबसे विद्वान अगर कोई शासक हुआ या हुए थे तो उनका नाम क्या है? विग्रहराज चतुर्थ। देखना, मैं कुछ विशेष बातें करूंगा इनको लेकर। इनका शासनकाल कुछ दिखाई दे रहा है ग्यारह सौ अट्ठावन से तिरसठ, पांच ही साल का शासनकाल, पांच सौ से पांच साल का ये इनका शासनकाल है और इसी पांच साल में पांच सौ से ज्यादा इन्होंने महत्वपूर्ण काम कर दिए अपने ही राजवंश के लिए। इनके शासनकाल को चौहानों का स्वर्ण काल कहा जाता है। अगर क्वेश्चन आ जाए कि चौहान राजवंश का स्वर्ण काल या गोल्डन टाइम किनके शासनकाल को कहा जाता है, तो किनको कहा जाता है साथियों? वो कहा जाता है विग्रहराज चतुर्थ के शासनकाल को। ठीक है, एक इतिहासकार हुए थे जिनका नाम है, क्योंकि ये विद्वान शासक थे, विद्वानों के आश्रय आश्रयदाता थे। इनके दरबार में पांच से सात इंपोर्टेंट वाले आस विद्वान लोग जो आश्रय या वहां पर रहते थे, उनको आश्रय देने वाले अगर कोई शासक थे तो कौन थे? विग्रहराज चतुर्थ। और विग्रहराज चतुर्थ के बारे में एक इतिहासकार है जिनका नाम है किलहोर्न। अगली स्लाइड से देखते हैं, एक इतिहासकार हुए थे किलहोर्न। कौन से हॉर्न? किलहोर्न।
ये क्या लिखते हैं अपनी ही एक पुस्तक में, ये इतिहासकार हुए थे, ये लिखते हैं कि चौहानों का एकमात्र ऐसा प्रतापी और विद्वान शासक जो अपनी शिक्षा के बल पर, अपनी बुद्धि के बल पर कालिदास और भवभूति की होड़ कर सकता है। कालिदास भी अपने आप में बहुत विद्वान है, थे सॉरी, भवभूति भी बहुत विद्वान थे। अगर उन दो व्यक्ति की होड़ करने वाला कोई व्यक्ति हो सकता है तो वो कौन हो सकता है? कंपटीशन में लड़ने वाला, प्रतियोगी परीक्षाओं में लड़ने वाला। होड़ का मतलब यही होता है। अगर हो सकता है तो वो कौन है? विग्रहराज चतुर्थ। इस बात को इस प्रकार से छापना है आपको, किस प्रकार से छापोगे देखना। किलहोर ने क्या कहते हैं? विग्रहराज चतुर्थ, विग्रहराज चतुर्थ की तुलना किलहोर्न क्या करते हैं? विग्रहराज चतुर्थ की तुलना किससे करते हैं? कालिदास, कालिदास वे भवभूति से करते हैं, भवभूति से करते हैं। तुलना की अगर बात आ जाए कि कालिदास और भवभूति से विग्रहराज चतुर्थ की तुलना कौन से इतिहासकार ने की थी, तो कौन से इतिहासकार ने की थी भाई? किलहोर ने। कौन से होर? किलहोर। एक अन्य इतिहासकार और हुए थे जिनका नाम है जयानक भट्ट। क्या नाम है? जयानक भट्ट। और जयानक भट्ट क्या करते हैं? जयानक भट्ट इन्हीं विग्रहराज जी को एक उपाधि से विभूषित करते हैं, जिस उपाधि को क्या कहा गया है देखना जरा। विग्रहराज चतुर्थ की उपाधि की मैं बात करूंगा। उपाधि, इनकी उपाधि क्या थी? कवि बांधव, कवि बांधव या फिर कटी बांधव, कटी बांधव। कवि बांधव या कटी बांधव उपाधि देने वाले इतिहासकार कौन थे विग्रहराज को? जयानक भट्ट। कौन से भट्ट? जयानक भट्ट। मैं विग्रहराज चतुर्थ की इस उपाधि की बात कर रहा हूं। उपाधि कौन सी है इनकी? कवि बांधव। अगर क्वेश्चन आ जाए कवि बांधव उपाधि किनकी है, तो किनकी है? विग्रहराज की। कौन से राज? विग्रहराज चतुर्थ, विग्रहराज चतुर्थ। इनका दूसरा नाम बिसल देव भी मिलता है। इन्हीं विग्रहराज जी का दूसरा नाम क्या मिलता है? बिसल देव।
ये अपनी चर्चा हुई विग्रहराज जी को लेकर। ग्यारह सौ अट्ठावन में क्या कर रहे हैं, अपने ही भाई जगदेव जो चौहानों का पितर हंता था उनको पराजित करके चौहान या चौहान राजवंश के अगले शासक बनते हैं। उसके बाद में हमने देखा, क्या देखा हमने? हमने देखा भाई साहब एक इतिहासकार हुए थे किलहोर्न। किलहोर्न इनकी तुलना कालिदास और भवभूति से करते हैं। अगर क्वेश्चन आ जाए कि चौहानों का वह शासक जिसकी तुलना, चौहानों का वह शासक जिसकी तुलना कालिदास व भवभूति से की गई है, तो कौन होंगे? विग्रहराज चतुर्थ होंगे। ठीक है, इनके बाद में हमने क्या चर्चा की, इनकी उपाधि को लेकर कुछ बात रही, कवि बांधव और कटि बांधव उपाधि कौन से शासक की रहने वाली है, तो कौन से शासक की रहेगी? विग्रहराज चतुर्थ की रहेगी। ठीक है, अब देखना जरा आगे, आपका ध्यान बिल्कुल इधर आकर्षित चाहूंगा कुछ समय के लिए, कुछ समय में बताऊंगा क्या ये देखना है। अब इनके कुछ निर्माण कार्यों की बात करेंगे भाई साहब, पांच साल में कौन कौन से निर्माण कार्य करवा दिए। निर्माण कार्य एक इन्होंने क्या किया, क्या किया, बीसलपुर बांध का निर्माण करवाया। बीसलपुर बांध का निर्माण करवाया। बांध का क्या करवाएंगे? निर्माण करवाएंगे। ठीक है जी, ठीक। एक इन्होंने बीसलपुर बांध का निर्माण करवाने के बाद में या उसी के आसपास एक और अन्य कार्य कर दिया, बीसलपुर गांव बसा दिया। क्या बसा दिया? बीसलपुर नगर या गांव बसा दिया। देखो बीसलपुर बांध वर्तमान स्थिति में नए जिलों की घोषणा होने के बाद यह सीधे सीधे केकड़ी में चला गया, जबकि पहले कहां था, ये टोंक में था। देखना बीसलपुर बांध की वर्तमान स्थिति या वर्तमान लोकेशन क्या रहेगी? वर्तमान लोकेशन रहेगी केकड़ी। वर्तमान आए तो अच्छी बात है, वर्तमान नहीं आए तो पुरानी वाली बात भी याद रखी लेना। कहां था ये? टोंक में था। इसी बांध के पास में एक नगर का निर्माण करवाते हैं जिसका नाम है बीसलपुर नगर। नाम से स्पष्ट हो रहा है कि विग्रहराज चतुर्थ का दूसरा नाम या अन्य नाम क्या मिलता है? बीसलदेव मिलता है। तो सीधी सीधी बात है, वो अपने ही नाम पर क्या करवाएंगे? बांध बनवाएंगे। इतने गेले या इतने पागल थोड़ी थे कि दूसरे के नाम पे कोई बांध का निर्माण करवाएंगे। तो ये तो इसी नाम से ही स्पष्ट हो रहा है, इसमें समझाने वाला कुछ है ही नहीं कि भाई बीसलपुर बांध का निर्माण किसने करवाया होगा, नाम से स्पष्ट हो रहा है। ठीक है, और ऑप्शन आएगा तो आप भर ही दोगे ऑप्शन को। ये निर्माण कार्यों में दो मैंने निर्माण कार्य बताइए, एक बांध को लेकर चर्चा की, दूसरी अपने चर्चा रही उसी नाम पर एक नगर को लेकर। ठीक है, पांच साल के शासन काल में 500 से अधिक इंपोर्टेंट कार्य क्या करवा रहे हैं।
विद्वानों के आश्रयदाता। किलहोर्न इन महान विद्वान की तुलना कालिदास और भवभूति से कर रहे हैं। साथ में साथ ये क्या कर रहे हैं, बिसलपुर बांध और बिसलपुर नगर की स्थापना करवा रहे हैं। दयानक भट्ट जैसे इतिहासकार ने इनको कवि बांधव या कटी बांधव कहकर पुकारा या इस पर उपाधि से विभूषित कर दिया। इन चार बातों का विशेष ध्यान रखना है। बात यहाँ खत्म नहीं होगी, बात अब शुरू ही है। शुरू शुरू में हम आगे लेते हैं इसी पहलू को। अगला पहलू क्या रहेगा भाई, इनके युद्ध या लड़ाइयां, अपने ही शासन काल में कौन कौन से युद्ध हुए, कौन कौन से शासकों को इन्होंने पराजित किया, देखना जरा। क्या देखना है, देखना कुछ नहीं है, जो यहां दिखा रहा हूं वो देखना है आपको। इन्होंने क्या किया, गजनी का एक शासक हुआ करता था जिसका नाम है भाई साहब कुश रूसा। कैसा रूसा हुआ आदमी है, कुश रूसा हुआ। अब जो आदमी कुश रहता है वो कभी रूस सकता है क्या? लेकिन ये कुश भी रहता था, रूसा हुआ भी रहता था, और ऐसे आदमी तो मैदान में ज्यादा टाइम तक टिकेंगे भी नहीं। तो कुश रूसा, कौन सा रूसा? कुश रूसा। इसी कुश रूसा जो शासक कहाँ का था, गजनी का था, उसको पराजित कौन करते हैं? कौन करते हैं भाइयों? विग्रहराज चतुर्थ। विग्रहराज चतुर्थ हुए ना इंपोर्टेंट शासक। कुश रूसा को पराजित करने वाले चौहानों के शासक कौन है? कौन है जी? विग्रहराज चतुर्थ। अब ये कभी मत बोलना आप, जो कोई भी बोले उनको मना कर देना कि पहला गजनी का आक्रमण मोहम्मद गोरी द्वारा पृथ्वीराज के समय होता है, ये कभी मत बोलना, क्योंकि मोहम्मद गोरी से पहले एक शासक जो थपड़े खा के गया था, किन के हाथों से? विग्रहराज चतुर्थ के हाथों से। इस बात का ध्यान रखना, गजनी का प्रथम शासक कुशरुख था, तो पराजित किन के हाथों होता है? विग्रहराज चतुर्थ के हाथों। ठीक है, अगर क्वेश्चन आ जाए कि चौहानों का वे शासक जिसने गजनी नरेश या गजनी के शासक को पराजित किया, नाम नहीं मिले, अगर नाम मिलेगा कि मोहम्मद गोरी तो आप, आपको पता है पृथ्वीराज करना है, लेकिन कुछ रूसा मिले तो क्या करना है आपको? पृथ्वीराज की जगह विग्रहराज चतुर्थ। ठीक है जी, ठीक है। एक तो ये इनका युद्ध और लड़ाइयों में एक इंपॉर्टेंट ये है। दूसरी लड़ाई उनकी एक और होती है, दिल्ली के तोमर शासक को पराजित करते हैं। क्या करते हैं? दिल्ली के तोमर शासक को पराजित, तोमर शासक को पराजित करते हैं, पराजित करते हैं। ये अपने उन, उनकी लड़ाइयाँ या युद्धों को लेकर चर्चा की। कुछ रूसा आपको याद रखना है, दिल्ली के तोमर शासक का आपको याद रखना है। दो ही इनके जीवन काल के महत्वपूर्ण युद्ध माने जाते हैं। कुछ निर्माण कार्यों में हमने देखा, कुछ और स्ट्रक्चरों का निर्माण करवाया था, वो हम देखेंगे। देखना, मैं इनके उपाधियों की हमने चर्चा कर ली। इनको क्या कहा जाता है भाई साहब? इनको एक विद्वानों का आश्रयदाता कहा जाता है। विद्वानों का आश्रयदाता, विद्वानों का आश्रयदाता कौन रहने वाले हैं चौहानों में? विग्रहराज चतुर्थ। पहली पहली बात यह हो गई, इनके ही दरबार में एक विद्वान थे सोमदेव और एक विद्वान थे नरपति, नरपति, नरकापति नहाले, नरपति नहाले। ये दो कौन थे? इनके दरबारी विद्वान थे। क्या थे भाई साहब? दरबारी विद्वान, दरबारी विद्वान। इन दरबारी विद्वानों ने क्या किया? इन्हीं दरबारी विद्वानों ने कुछ प्यारे प्यारे पूटरे पूटरे ग्रंथों की रचना की। सोमदेव जी क्या करते हैं? ललित विग्रहराज, ललित विग्रहराज की रचना करते हैं। अगर क्वेश्चन आ जाए, अगर क्वेश्चन आ जाए ललित विग्रहराज ग्रंथ की रचना किसने की, तो ललित विग्रहराज ग्रंथ की रचना करने वाले कौन है? सोमदेव है। वहीं अगर बात आ जाए कि नरपत्य नाले जो विग्रहराज चतुर्थ के दरबारी विद्वान थे, उन्होंने किसकी रचना की, तो आप बता देना विग्रहराज रासो की रचना की, विग्रहराज रासो की रचना की। क्या बताना है? कुछ नहीं बताना है, ज्यादा माइंड लगाना ही नहीं है। विग्रहराज रासो की रचना कौन करेंगे? नरपति नाले। किसकी रचना कर रहे हैं? विग्रहराज रासो की। वहीं अगर बात आ जाए कि ललित विग्रहराज की रचना किसने की, इतिहासकार कौन थे, लेखक कौन थे, आप राजी खुशी बताना, अच्छे माइंड से बताना कि भाई साहब वेदांत क्लासेज में हमने पढ़ा है, क्या पढ़ा है? सोमदेव चौहान, सॉरी सोमदेव। ठीक है, ये दोनों विद्वान किनके दरबारी विद्वान हुआ करते थे? ये हुआ करते थे भाई साहब विग्रहराज चतुर्थ के, विग्रहराज चतुर्थ। ठीक है, यहां तक अपनी बातें हुई विद्वानों के आश्रयदाता को लेकर, आई बात समझ में। अब देखो इनको विद्वान भी कहा जाता है कि भाई साहब ये चौहानों के ऐसे शासक थे जो एक विद्वान भी थे।
एक क्या थे? अच्छे ज्योतिष थे, अच्छे विद्वान थे, आयुर्वेद के अच्छे ज्ञाता थे, ठीक है। अच्छे ज्ञाता थे तो कुछ ना कुछ अच्छा काम करेंगे, ज्ञाता तो अच्छा ही काम करता है, तो इन्होंने भी किया अच्छा काम। क्या कर दिया इन्होंने? हरिकेली नाटक की रचना कर दी। हरिकेली नाटक की क्या कर दी? रचना कर दी। हरिकेली नाटक, हरिकेली नाटक के रचयिता कौन रहेंगे? कौन रहेंगे साहब? विग्रहराज चतुर्थ। विग्रहराज चतुर्थ। समझ में आया? क्या समझाया? यही समझाया कि विग्रहराज चतुर्थ एक अच्छे ज्योतिष थे, अच्छे विद्वान थे, अच्छे शिक्षा में निपुण थे, इसलिए उनको क्या कहा गया? विद्वान कहा गया। किलहॉर्न जैसे महान भूतियों ने, महान विद्वानों ने उनकी तुलना कालिदास और भवभूति से कर दी। तो कालिदास कौन थे? विद्वान ही थे। तो हरिकेली नाटक की रचना करने वाले कौन है? विग्रहराज चतुर्थ थे। अगर पूछ ले राजी खुशी बता देना कि इसकी भाषा क्या थी। ओहो हो, भाषा थी संस्कृत। क्या भाषा थी? संस्कृत भाषा में रचित नाटक कौन सा होगा? हरिकेली नाटक। हरिकेली नाटक रचने वाले कौन है? विग्रहराज चतुर्थ। इस हरिकेली नाटक में क्या रचना की गई है साहब? इसमें क्या लिखा हुआ है ऐसा कि इसको पढ़ना पड़ रहा है? संस्कृत में ऐसा लिखा हुआ क्या है? तो इस हरिकेली नाटक में शिव वे भोलेनाथ, इनकी बात कर रहा हूं, शिव महादेव की बात कर रहा हूं। शिव वे अर्जुन के मध्य संवाद को दर्शाया गया है। अर्जुन के मध्य संवाद को दर्शाया गया है। और संवाद का मतलब, मतलब क्या होता है? बातचीत, वार्तालाप को क्या किया गया है? दर्शाया गया है, दर्शाया गया है। अच्छे अच्छे नोट्स तैयार करना। शिव और अर्जुन के संवाद को कौन से नाटक में दर्शाया गया है? हरिकेली नाटक में दर्शाया गया है। भाषा संस्कृत रहेगी इसकी, लेखक इसके विग्रहराज चतुर्थ ही रहेंगे, ठीक है। अब देखो जरा, इसी के बारे में कहा जाता है कि इस हरिकेली नाटक की कुछ पंक्तियां ब्रिस्टल इंग्लैंड, ब्रिस्टल जो जगह कहाँ है? इंग्लैंड में है, वहां पर एक स्मारक है, राजा राम मोहन राय का स्मारक, उसमें लिखी हुई है। तो कुछ पंक्तियां या लाइनें कहाँ लिखी हुई है? ढाई दिन के झोंपड़े में। अढ़ाई दिन का झोंपड़ा जो रहने वाला कहाँ है? एक मस्जिद है ये, जो कहाँ रहेगा? अजमेर में रहेगा। उसमें क्या है? कुछ पंक्तियां लिखी हुई है। तो एक बात क्या लिखनी है? इस नाटक की कुछ पंक्तियां, इस नाटक की कुछ पंक्तियां कुछ पंक्तियां ब्रिस्टल इंग्लैंड में स्थित, ब्रिस्टल जो जगह कहाँ है, कहाँ है रे? इंग्लैंड में है, इंग्लैंड में स्थित एक स्मारक है जिसका नाम है राजा राम मोहन, राजा राम मोहन, राजा राम मोहन राय स्मारक में, स्मारक में लिखी हुई है, लिखी हुई है, लिखी हुई है। तो कुछ पंक्तियां, ये तो पहली बात हुई। दूसरी बात क्या होगी, इसको अच्छे से उतारना है, अगले स्लाइड से देखेंगे हम। देखना जरा अच्छे से इसको नोट्स तैयार करेंगे आप। लिख लिया आपने? जी लिख लिया, लिख लिया तो आगे लिखे। कुछ पंक्तियां हमने देखी भाई साहब कहाँ है, तो कुछ पंक्तियां कहाँ रहेगी? ब्रिस्टल इंग्लैंड में राजा राम मोहन राय नामक एक स्मारक है, उसमें उत्कीर्ण है। तो कुछ पंक्तियां कहाँ है भाई साहब? इसी हरिकेली नाटक की कुछ पंक्तियां, कुछ पंक्तियां कहाँ है? कुछ पंक्तियां अढ़ाई दिन के झोपड़े में, अढ़ाई दिन के झोपड़े में, के झोपड़े में उत्कीर्ण है, उत्कीर्ण यानी लिखी हुई है, लिखी हुई है, हुई है। अढ़ाई दिन का झोपड़ा कहाँ है जी? अढ़ाई दिन का झोपड़ा कहाँ है? तो कहाँ है अढ़ाई दिन का झोपड़ा? अढ़ाई दिन का झोपड़ा है अपने अजमेर में। कहाँ है जी? अजमेर में है। ठीक है, इस अढ़ाई दिन के झोंपड़े पर भी हम अपनी चर्चा रहेगी। पहले आपको हरिकेली नाटक को अच्छे से देखना है। संस्कृत भाषा का नाटक रहेगा, विग्रहराज चतुर्थ द्वारा इसकी रचना की गई है। ठीक है, उसके बाद में उसी नाटक की कुछ पंक्तियां तो इंग्लैंड में स्थित एक जगह है ब्रिस्टल, और ब्रिस्टल में एक स्मारक है जिसका नाम है राजा राम मोहन राय। उस स्मारक में कुछ पंक्तियां उत्कीर्ण है, तो कुछ पंक्तियां कहाँ उत्कीर्ण है? अढ़ाई दिन के झोपड़े में। ठीक है, वहीं अगर एग्जामिनर आपसे पूछ ले कि इस हरिकेली नाटक में ऐसा क्या लिखा हुआ है जो आप पढ़ रहे हो, तो इसमें लिखा हुआ है शिव और अर्जुन के मध्य जो संवाद हुआ था उसको दर्शाया गया है। ठीक है जी, ठीक है, देखना जरा, मैं बात करूंगा एक और अन्य निर्माण कार्य की, इंपॉर्टेंट निर्माण कार्य था विग्रहराज चतुर्थ के शासनकाल का, उनके द्वारा इंपॉर्टेंट लगा के लिखना। संस्कृत पाठशाला की मैं बात करूंगा, संस्कृत या संस्कृत पाठशाला, पाठशाला इसको सरस्वती मंदिर भी कहा गया है। क्या कहा गया है? सरस्वती मंदिर, सरस्वती मंदिर। और पाठशाला क्या होती है? विद्या का केंद्र, और विद्या का केंद्र मतलब मंदिर हुआ। क्या होगा? मंदिर होगा। ठीक है जी, ठीक है। देखो, संस्कृत पाठशाला या सरस्वती मंदिर की मैं चर्चा करूंगा। इसकी स्थापना किसने की थी, इसका निर्माण किसने करवाया था? निर्माण, निर्माण करवाने वाले कौन है? चौहानों के बहुत ही प्यारे शासक विग्रहराज चौहान, विग्रहराज चौहान, विग्रहराज चतुर्थ चौहान। आई बात समझ में? दिखाई दे रहा है विग्रहराज चौहान जी दे रहा है। क्या है ये? ये एक पाठशाला है। क्या है ये? पाठशाला है, विद्या का केंद्र था ये। इसको मैं इस प्रकार से भी लिख सकता हूं आपके समझने के लिए। क्या था ये? विद्या का केंद्र, जहां अध्ययन और अध्यापन हुआ करता था। अब सोच लो कि कितने विद्वान रहे होंगे जिन्होंने उस समय एक स्कूल, संस्कृत पाठशाला नाम से एक स्कूल की स्थापना कर दी या निर्माण करवा दिया। इसी संस्कृत पाठशाला का निर्माण अजमेर में करवाया गया था। कहाँ स्थित थी ये? अजमेर में स्थित थी। अब क्या होता है, जब मोहम्मद गोरी, अभी हम जब पृथ्वीराज चौहान पढ़ेंगे तो हमारी ये चर्चा रहेगी। मोहम्मद गोरी तराइन के द्वितीय युद्ध में पृथ्वीराज चौहान को हरा देता है, विजय प्राप्त कर लेता है, और उसी का एक सेनापति था जिसका नाम है कुतुबुद्दीन ऐबक, जो दिल्ली सल्तनत पर प्रथम वंश यानी गुलाम वंश की स्थापना करता है। उसी कुतुबुद्दीन ऐबक ने सन ग्यारह सौ चौरानवे में, कब? सन ग्यारह सौ चौरानवे में क्या करता है, इस संस्कृत पाठशाला को तोड़कर कुतुबुद्दीन ऐबक ने क्या कर दिया? देखो, कुतुबुद्दीन ऐबक ने, कुतुबुद्दीन ऐबक ने, तो कौन है, चर्चा हुई अपनी, ज्यादा बार बार चर्चा नहीं करेंगे, एक बार कर ले। कुतुबुद्दीन ऐबक ने क्या कर दिया, इसी संस्कृत या सरस्वती मंदिर को तोड़कर किसको, संस्कृत पाठशाला को।
संस्कृत पाठशाला को तोड़कर तोड़कर अढ़ाई दिन के झोंपड़े का निर्माण करवा दिया। अढ़ाई दिन के झोंपड़े का निर्माण करवा दिया। झोंपड़े का क्या करवा दिया? निर्माण करवा दिया। ये अढ़ाई दिन का झोपड़ा है क्या साहब? ये एक मस्जिद है। क्या है? मस्जिद। याद रखना, ये कोई मकबरा नहीं है, किसी की कब्र नहीं है, किसी की मजार नहीं है, ठीक है। तो क्या है? मस्जिद है। क्या है साहब? मस्जिद है। इतना सा स्ट्रक्चर उतारना है आपको, उतार लिया। आगे चलते हैं। क्या कर रहा है कुतुबुद्दीन ऐबक ग्यारह सौ चौरानवे में? कब? ग्यारह सौ चौरानवे में ऐबक क्या कर रहा है? ऐबक ने संस्कृत पाठशाला को तोड़ा। किसको तोड़ा? संस्कृत पाठशाला को तोड़ा और उसी के अवशेष पर, उसी के अवशेषों पर, उसी के मतलब संस्कृत पाठशाला के अवशेषों पर, अवशेषों पर अढ़ाई दिन, अढ़ाई दिन, अढ़ाई दिन के झोंपड़े का निर्माण करवा दिया। झोंपड़े यानी क्या रहेगी? ये मस्जिद रहेगी का निर्माण करवा दिया। कब करवा दिया? तो इस बात का ध्यान रखना है, ग्यारह सौ चौरानवे में करवा दिया था। ग्यारह सौ बानवे में तराइन का दूसरा युद्ध होता है, उसी युद्ध के दो साल बाद क्या कर रहा है ये? संस्कृत पाठशाला को तुड़वा रहा है। कौन तुड़वा रहा है? तो इस बात का ध्यान रखना, कुतुबुद्दीन ऐबक तुड़वा रहा है, ठीक है। ये अढ़ाई दिन का झोंपड़ा है कहाँ? तो जहां संस्कृत पाठशाला है वहीं है। तो कहाँ है ये? अजमेर में है। कहाँ है साहब? अजमेर में है। क्या ये अढ़ाई दिन का झोंपड़ा अढ़ाई दिन में बनकर तैयार हुआ था क्या? देखो यही तो सबसे प्यारा सवाल है इसका। बताओ कि भाई साहब ये अढ़ाई दिन का झोंपड़ा क्या अढ़ाई दिन में बनकर तैयार हुआ था क्या? ढाई दिन में बनकर तैयार थोड़ी हुआ ये। ये इसको बनने में बहुत समय लगा था, पूरे पूरे कहा जाता है कि छह से सात महीने लगे थे इसको बनने में। ये क्या है भाई साहब? यहां ढाई दिन या ढाई दिन का पंजाब पीर शाह का, किनका? पंजाब पीर शाह का।
शाह का उर्स लगता है। क्या लगता है? उर्स लगता है। और उर्स का मतलब क्या होता है जी? मेला। मेला लगता है। क्या लगता है? मेला लगता है। इसलिए इस मस्जिद को क्या कहा गया? अढ़ाई दिन का झोंपड़ा कहा गया। ये एक मस्जिद है, अजमेर में है। ये कितने खंभों पर निर्मित है, ये कितने खंभों की ये इमारत या मस्जिद रहेगी? तो ये है भाई साहब सोलह खंभों की। कितने खंभों की? सोलह खंभों की ये मस्जिद है, जहां ढाई दिन का क्या लगता है? पंजाब पीर साहब का क्या लगता है? उर्स लगता है। अजमेर में ये स्थित है। इसका निर्माण करवाने वाला कौन है? कुतुबुद्दीन ऐबक है। कौन है? कुतुबुद्दीन ऐबक। कुतुबुद्दीन ऐबक। याद रहेगा ये जी, याद रहेगा। संस्कृत पाठशाला के अवशेषों पर बनाया गया है। आई बात समझ में? ये थे अपने आपके और हमारे और चौहानों के विग्रहराज जी। कौन से राज जी? विग्रहराज जी। उपाधि की चर्चा कर ली, शासनकाल की चर्चा कर ली, निर्माण कार्यों की चर्चा कर ली, युद्ध लड़ाइयों की चर्चा कर ली, विद्वानों के आश्रयदाता थे दरबारी विद्वानों की भी चर्चा कर ली, हरिकेली नाटक संस्कृत भाषा का उस नाटक की रचना कर ली, संस्कृत पाठशाला की जो बातें थी वो भी अपनी हो गई, कुतुबुद्दीन ऐबक द्वारा निर्मित ढाई दिन के झोंपड़े का निर्माण करवाया, वो भी अपनी चर्चा हो गई। ये थे विग्रहराज चतुर्थ। विग्रहराज चतुर्थ के बाद में एक शासक हुए थे उन्हीं के भाई, जिनका नाम है सोमेश्वर चौहान। कौन से चौहान? सोमेश्वर चौहान। देखना, मैं बात करूंगा सोमेश्वर चौहान की। किन की? सोमेश्वर चौहान की। सोमेश्वर या फिर सोमदेव चौहान, सोमदेव चौहान, चौहान। इनका शासनकाल 1169 से लेकर 1177 तक माना जाता है। ग्यारह सौ उनसत्तर से लेकर 1177 तक क्या माना जाता है? इनका शासनकाल माना जाता है। ठीक है, देखो शासनकाल को लेकर इतना माइंड मत लगाना, याद नहीं रहे तो इतनी माथा पोड़ी मत करना कि याद करना जरूरी है। ज्यादातर नहीं पूछा जाता है, कुछ इंपॉर्टेंट चुनिंदा शासकों के शासनकाल पूछ लिए जाते हैं, ज्यादा से ज्यादा इनका क्रम पूछा जा सकता है।
कि विग्रहराज चतुर्थ के बाद में शासक कौन हुए, या विग्रहराज चतुर्थ के पहले शासक कौन थे, या फिर उनसे पहले शासक कौन थे, ऐसा कुछ क्रम आपको मिल जाएगा और उसको आपको सेट करना है, सुमेलित करना रहेगा। इस प्रकार के क्वेश्चन को, क्वेश्चनों का ट्रेंड चल रहा है। ये शासन काल तो इतने इंपॉर्टेंट नहीं है साहब, याद नहीं हो तब की बात है, और बाकी तो याद तो करना ही है आपको। देखो, देखना क्या है कि भाई ये सोमेश्वर चौहान जब अपनी क्लास स्टार्ट हो रही थी, क्लास से पहले हमने चर्चा की, जगदेव, विग्रहराज चतुर्थ और सोमेश्वर चौहान, ये तीनों ही पुत्र किनके हैं? अरुणराज जी के हैं। तो इनके पिता तो कौन होंगे साहब? पिता की मैं बात करूंगा तो पिता होंगे कौन? तो है वही होंगे। और कौन है? अरुणराज जी है, अरुणराज जी। और जब हम अरुणराज जी पढ़ रहे थे तो हमने यह भी पढ़ा कि इनको आना जी भी कहा जाता है। देखो, इसको याद रखने में किसी प्रकार की आनाकाना नहीं करनी है। क्या नहीं करनी है? आनाकानी नहीं करनी है। सोमेश्वर चौहान, सोमेश्वर चौहान की पत्नी या महारानी कौन थे, ये इंपॉर्टेंट है। इनके महारानी का नाम है कर्पूरी देवी। कौन सी देवी? कर्पूरी देवी। ठीक है, कर्पूरी देवी अनंगपाल तोमर की पुत्री थी। अनंगपाल तोमर की क्या थी? पुत्री थी। कहने का मतलब क्या है साहब, आप हम, हमें जरा समझाइएगा, हम आपको समझाएंगे कि ये जो कर्पूरी देवी थी वो तोमर राजकुमारी थी। कैसी राजकुमारी थी? तोमर वंश की क्या थी? राजकुमारी थी। और तोमर वंश के एक शासक थे जिनका नाम है अनंगपाल तोमर, उनकी क्या है? पुत्री है। तो सीधी सीधी बात है कि तोमर वंश की क्या रहेगी? राजकुमारी, राजकुमारी। ठीक है, इस इन्हीं सोमेश्वर चौहान और कर्पूरी देवी के संयोग से एक चौहान वंश के महान शासक का जन्म होता है जिनका नाम है पृथ्वीराज चौहान। किन किन के संयोग से? सोमेश्वर चौहान और कर्पूरी देवी, उन दोनों के एक पुत्र होता है जिनका नाम है पृथ्वीराज चौहान, पृथ्वीराज तृतीय। ठीक है, एक इनके अन्य पुत्र था जिनका नाम है हरिराज। क्या नाम है? हरिराज। इसका मतलब क्या है? पृथ्वीराज तृतीय के भाई कौन थे? हरिराज जी थे। कर्पूरी देवी पृथ्वीराज चौहान के क्या है? माताजी है। इन्हीं सोमेश्वर चौहान का एक मंत्री हुआ करता था। अगली स्लाइड से देखते हैं, ये उतार लेना आप, ये अच्छे से आप तैयार करना। ये चार पांच इंट्रोडक्शन वाली बातें हैं, पिताजी को लेकर, उनकी पत्नी को लेकर, पत्नी कहाँ के थे, कौन से वंश की राजकुमारी थे, पुत्र उत्पन्न हुए, कितने पुत्र उत्पन्न हुए, उन दो चार विशेष तथ्यों पर हमने चर्चा की, स्ट्रक्चर सेट किया। इसी स्ट्रक्चर को आपको है जटीज उतार लेना है। उतार लिया साहब? हाँ उतार लिया। अब देखो जरा आगे क्या देखना है <clears throat> आपको देखना है और हमें दिखाना है कि भाई साहब पृथ्वीराज चौहान और हरीश राज पुत्र किनके थे? सोमेश्वर चौहान और कर्पूरी देवी के थे। इन्हीं सोमेश्वर चौहान का एक मंत्री हुआ करता था। किनका? सोमेश्वर चौहान। इनका एक मंत्री था, प्रधानमंत्री। कौन सा मंत्री? प्रधानमंत्री था, जिनका नाम क्या है? कदम दास। कौन से दास? कदम दास राठौड़। कौन से राठौड़? कदम दास राठौड़। अरे जी वाह जी वाह जी वाह जी। इन्हीं कदम दास जी राठौड़ ने क्या कर लिया? नागौर में दुर्ग का निर्माण करवाया। क्या करवाया? नागौर में एक दुर्ग का निर्माण करवाया। यह है नागौर का किला। कहां का किला साहब? नागौर का किला। नागौर का किला। अगर क्वेश्चन आ जाए कि नागौर दुर्ग का निर्माण करवाने वाले कौन है? कदम दास जी राठौड़ है। और वही कदम दास जी राठौड़ कौन है? कदम दास जी राठौड़ है साहब, इन्हीं सोमेश्वर चौहान के क्या है? मंत्री है। सोमेश्वर चौहान के क्या है? मंत्री है। यहां तक बात अपनी समझ में आई? ठीक है साहब। सोमेश्वर चौहान के शासनकाल का एक प्रमुख युद्ध माना जाता है, ये लिख लिया आपने। मंत्री के बारे में याद रखना है कदम दास जी, क्योंकि ये पृथ्वीराज चौहान के समय काम आएंगे। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट मंत्री है ये, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सोमेश्वर चौहान, सोमेश्वर चौहान की पत्नी के बारे में आपको याद रखना है। अनंगपाल तोमर की पुत्री थी, तोमर वंश की राजकुमारी थी, यहां तक आपको याद रखना है। कदम दास राठौड़ तक का आपको याद रख लेना है। उनके बाद मैं बात करूंगा सोमेश्वर चौहान का चालुक्य से युद्ध। सोमेश्वर चौहान का, सोमेश्वर चौहान का, चौहान का चालुक्यों से युद्ध, चालुक्यों से युद्ध, यह जरा याद रखने योग्य है। सोमेश्वर चौहान का चालुक्यों के एक शासक थे जिनका नाम मिलता है भीम द्वितीय।
देखना जरा, सोमेश्वर चौहान वर्सेज युद्ध किन किन के बीच हो रहा है? युद्ध हो रहा है भीम द्वितीय के बीच, भीम सेकंड। इस युद्ध में क्या होता है, भीम सेकंड ने या भीम द्वितीय ने, जो चालुक्यों का शासक है, वो क्या करता है, सोमेश्वर चौहान को पराजित तो करता ही है, लेकिन इनकी हत्या भी कर देता है। क्या कर देता है? हत्या कर दे, कर देता है। और इस युद्ध में भीम विजय हो जाता है। जीत कौन गया इस युद्ध में? जीता कौन? भीम जीत गया। और भीम ने क्या कर दी? सोमेश्वर चौहान की हत्या कर दी। क्या कर दी साहब? हत्या कर दी। कब? 1177 में। याद रखने योग्य बात है, सोमेश्वर चौहान का चालुक्यों से युद्ध होता है। चालुक्य शासक कौन है? भीम द्वितीय। भीम द्वितीय क्या कर रहा है? आबू के समीप। ये युद्ध होता कहाँ है? आबू के समीप युद्ध होता है। कहाँ हुआ युद्ध? आबू के समीप। आबू के समीप। आबू जगह कहाँ है? सिरोही में है। कहने का मतलब सिरोही के समीप या सिरोही के आसपास ये युद्ध हुआ था। इसी युद्ध में क्या कर देता है सोमेश्वर चौहान की भीम द्वितीय क्या कर देता है? हत्या कर देता है, यानी उनको मौत के घाट उतार देता है। युद्ध स्थल में सोमेश्वर चौहान युद्ध स्थल में क्या होते हैं? युद्ध स्थल में मारे जाते हैं, मारे गए। यही बदला आगे जाकर पृथ्वीराज चौहान लेता है। सोमेश्वर चौहान के बाद में चौहानों का अगला शासक कौन रहेगा? पृथ्वीराज चौहान। कौन रहेगा साहब? पृथ्वीराज चौहान। तो हम अगली वाली क्लास में डिस्कशन करेंगे पृथ्वीराज चौहान के बारे में। अपनी चर्चा जगदेव, जगदेव के बाद में विग्रहराज चौहान, विग्रहराज चौहान के बाद में सोमेश्वर या सोमदेव चौहान। सोमदेव चौहान में कदमदास राठौड़ को मत भूल जाना और कर्पूरी देवी को मत भूल जाना। ये दोनों ही आगे चलकर पृथ्वीराज चौहान के शासन या प्रशासन को संभालने में पूरा पूरा योगदान कर्पूरी देवी और कदमदास राठौड़ का रहने वाला है। कदमदास राठौड़ ने नागौर दुर्ग का निर्माण करवाया। जब हम नागौर दुर्ग हमने पढ़ा तो नागौर दुर्ग के बारे में अच्छे से चर्चा की कि किस प्रकार का दुर्ग है वो। उस दुर्ग का निर्माण कदमदास राठौड़ ने अपनी सहानुभूति दिखाते हुए, अपनी बुद्धिमत्ता का परिचय देते हुए, अपने विवेक के साथ इस प्रकार से उसका निर्माण करवाया था कि अगर कोई दुश्मन किसी प्रकार के गोलेबारी करेगा तो वो गोला कहां से निकल जाएगा? दुर्ग के ऊपर से निकल जाएगा। इसलिए दुर्ग का जो फ्रंट एरिया है वो थोड़ा ऊंचा रखा गया है, जबकि दुर्ग का पीछे वाला हिस्सा नीचे है। ठीक है, इस बात का विशेष ध्यान रखना नागौर दुर्ग के बारे में। निर्माण करवाने वाले कौन है? कदमदास राठौड़, जो सोमेश्वर चौहान के क्या है? प्रधानमंत्री। ठीक है साहब, यहां तक अपनी चर्चा होती है चौहान वंश को लेकर। अब जो चौहान वंश के अगले शासक है वो हम सीधी सीधी अगली वाली क्लास में पढ़ेंगे, जैसे आज पढ़ा वैसे ही अगली वाली क्लासों में पढ़ा जाएगा। ठीक है साहब, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।